मौलेक अधिकारों पर हमला शर्दपवार बोले सरकार को प्रगति शील विचारधारा की पड़वा नहीं वारिष्ट नेता शरत पवार्डे मंगलवार को आरोप लगाया कि देश में मौले करदिकारों पर हमला हो रहा है और सरकार को प्रगती शील विचारधारा की कोई परवा नहीं है कोलहा पूर में दिवंगत वाम पंथी नेता गोविन पांसरे के इसमालक का नावरन करने के बाद एक समाहरों को संबोधित करते वे पवार ने कहा कि प्रतिगामी शक्तियों के खिलाफ एक जुट रोक अपनाया जाना चाहिए उन्होंने प्रधान मंत्री नरेंद्र मोधी प पवार ने आरुप लगाया आज सत्ता का दुर्पियों किया जा रहा है सुतंतर अवाज को दबाया जा रहा है सुतंतर उलेखन पर प्रतिवंद लगाया जा रही है और समाचा चैन्डरों को अवरुद किया जा रहा है इसका मतलब है कि सत्ता में बैठे लोगों को मौलिक चिल्विचारधारा की परवा नहीं है उन्होंने द्रावा किया कि प्रधान मंत्री नरेंदर मोदी राजी सभा में केवल 20 मिनट के लिए आते ही जब संसत सतर के दरन आप लोगों की मुद्व पर चर्चा की जाती है और नीती गद मेरने लिये जाते है उन्होंने आगे कहा क कि वरतमान में सबी लोगों की प्रात्मिक जिम्यदारी भारत को बचाना है लोगों को सामपरदाइक ताकतों के खिलाब वोट करना चाहिए और भार्चपा को हराना चाहिए